है आपका छत्तीसगढ़ के नंबर 1 बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। सबसे पहले बात बीजापुर की। 1 लाख के इनामी समेत 5 नक्सली गिरफ्तार हुए हैं। मोटापाल के जंगल से गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तार नक्सली कई वारदातों में शामिल थे। डीआरजी और पुलिस जवानों ने इन्हें पकड़ा है। बड़ी सफलता जवानों को हाथ लगी है नक्सलियों की गिरफ्तारी। इनमें से एक इनामी नक्सली भी है। ज्यादा जानकारी के लिए सहयोगी दिनेश गुप्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिनेश, बड़ी सफलता ये पुलिस जवान के लिए मानी जा सकती है। ये नक्सलियों की गिरफ्तारी, साथ ही साथ इनमें इनामी नक्सली भी है।
जी हाँ, बीजापुर पुलिस को एक बड़ी सफलता मिलती नजर आ रही है। यहाँ 1 लाख के इनामी जनताना सरकार अध्यक्ष सहित 5 माओवादियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। डीआरजी और थाना गंगालूर की संयुक्त कार्रवाई बताई जा रही है। गंगालूर थाना क्षेत्र के मेटापाल के जंगलों में 5 माओवादियों को गिरफ्तार किया गया है। बीजापुर ने पुलिस ने आरोप लगाया है कि पुलिस पार्टी पर फायरिंग, हत्या का प्रयास, लूट, डकैत, अपहरण, आईडी लगाने, ब्लास्ट करने जैसे घटनाओं में शामिल थे। गिरफ्तार किए गए जो माओवादी हैं, इन माओवादियों के विरुद्ध थाना गंगालूर में भी वैधानिक कार्रवाई के बाद इन्हें न्यायिक रिमांड में भेज दिया गया है। जी।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया दिनेश। रायपुर से बड़ी खबर का जिक्र करेंगे। गोलीकांड मामले में बड़ा अपडेट आपको दे दें। फायरिंग करने वाले युवक की बाइक बरामद हुई है। तेलीबांधा थाना क्षेत्र से बाइक जब्त की गई। झारखंड नंबर की है ये बाइक। आरोपियों की तलाश में फिलहाल पुलिस जुटी हुई है। तो गोलीकांड का ये पूरा मामला है और इसमें ये अपडेट सामने आया है। बाइक जो है बरामद हुई है और बाइक की जो नंबर प्लेट है वो झारखंड की बताई जा रही है। नंबर जो उसमें है वो झारखंड का बताया जा रहा है। फिलहाल आरोपियों की तलाश अभी जारी है। तो तेलीबांधा थाना क्षेत्र से ये बाइक जब्त की गई है। अब जो नंबर है वो पता चला है झारखंड का है। साथ ही साथ अब पूरे मामले में जांच में तेजी आई है और साथ ही साथ आपको बताएं कि पुलिस अब आरोपियों की तलाश जो है तेज कर चुकी है।
फायरिंग से दहशत, निशाने पर कोल कारोबारी, सीसीटीवी में कैद शूटर्स। रायपुर में अमन साहू गैंग ने दहशत फैलाने की कोशिश की। तेलीबांधा के उद्योग भवन के पास कोयला कारोबारी के ऑफिस पर फायरिंग की। बाइक पर सवार दो बदमाशों ने दो बार फायरिंग की, पहली बार हवा में, दूसरी बार दफ्तर पर। गोलीबारी की इस घटना में कोई हताहत नहीं हुआ। वहीं फायरिंग के बाद बदमाश बाइक से फरार हो गए। इस दौरान दोनों सीसीटीवी में कैद हुए हैं। बताया जा रहा है कि लेवी वसूलने के लिए अमन साहू गैंग ने वारदात को अंजाम दिया।
ये कोल व्यापारी को डराने के लिहाज से की गई वारदात है। ये घटना तब हुई जब पिछले ही दिनों पुलिस ने अमन साहू गैंग पर शिकंजा कसा था और 4 लोगों को गिरफ्तार किया था।
ये झारखंड के अपराधी हैं और ये मैं आपको बताऊं, इसमें अमन साहू जो गैंग है, लगभग 90 मामले उसके खिलाफ झारखंड में फायरिंग और अन्य लोगों के खिलाफ उसके गैंग के मेंबर के खिलाफ है। ये मामले में भी अभी हम लोग नाकाबंदी कर रहे हैं और जल्दी ही इस मामले की तह में भी हम लोग जाएंगे। इसमें एक सीसीटीवी फुटेज भी आया है, ऐसे अपराधियों की हम लोग पहचान भी करेंगे।
ये कहा जा रहा है कि कारोबारी को निशाना बनाने के लिए दोनों बदमाश महावीर नगर चौक में रैकी कर रहे थे और काफी देर से कारोबारी के आने का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही कारोबारी दफ्तर की तरफ जाने लगा, बदमाश तेजी से आए और फायरिंग की, इसके बाद निकल गए। बदमाशों ने अपनी बाइक अनुपम नगर जाने वाले रास्ते पर सड़क किनारे छोड़ दी और फरार हो गए। वारदात में इस्तेमाल की गई बाइक पर झारखंड का नंबर है। पुलिस ने फॉरेंसिक एक्सपर्ट की मदद से फिंगरप्रिंट लिए हैं, साथ ही आसपास के इलाके के सीसीटीवी खंगाले जा रहे हैं। अमन साहू गैंग की सक्रियता को लेकर छत्तीसगढ़ पुलिस एक्टिव थी। यही वजह है कि वारदात के पहले 4 बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार भी किया था, लेकिन इस बार गैंग पुलिस को चकमा दे गया। ऐसे में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर सवाल उठने लगे हैं। उम्मीद है इस मामले में पुलिस जल्द एक्शन लेगी और आरोपी पुलिस की गिरफ्त में होंगे। Bureau report, news 18।
ज्यादा जानकारी लेंगे सहयोगी हमारे साथ आकाश शुक्ला जुड़ गए हैं, ये पूरे मामले में जानकारी देंगे। आकाश, ये जो बाइक बरामद की गई है, झारखंड का नंबर बताया जा रहा है, सीसीटीवी भी सामने आया है, क्या कुछ कहना है पुलिस का भी?
जी देखिए, ये पूरा मामला जो है सुबह 11 बजे का है। यहाँ पर तेलीबांधा थाने के करीब ही जो पीआरए कंस्ट्रक्शन कंपनी की बिल्डिंग है, जो कोयला कारोबारी हैं, वहाँ पर सुबह 11 बजे बाइक से दो युवक आते हैं और उसके बाद हवा में दो फायरिंग करते हैं और उसके बाद निकल जाते हैं। पुलिस को जानकारी इसकी मिली तो पतासाजी में जुट गई, पूरे शहर में नाकेबंदी कराई गई और कुछ घंटों बाद जो है वो बाइक ही कुछ दूर में जाके बरामद हुई है। जैसा कि पुलिस का कहना है कि अमन गैंग से जुड़ा ये पूरा मामला है और बाइक का भी जो नंबर है वो झारखंड का बताया जा रहा है। हालांकि आरोपियों की तलाश अब में पुलिस जुटी हुई है। पुलिस का कहना है कि आरोपी जल्द पकड़े जाएंगे, लेकिन इस घटनाक्रम में जिस तरीके से राजधानी में मेन मुख्य सड़क मार्ग पर थाने के करीब जो है गोली कांड हो जाता है, एक तरीके से गोली फायरिंग कर दी जाती है, पुलिस या सुरक्षा व्यवस्था पर भी सवाल उठता है और सवाल ये भी उठता है कि यहाँ पर लोग कितने सुरक्षित हैं। हालांकि सरकार लगातार दावा करती रही है कि कानून व्यवस्था बेहतर है, बावजूद इसके जिस तरीके से घटना सामने आई है एक संवेदनशील मामला है और पुलिस इसमें संज्ञान लेने में इसकी कार्रवाई के लिए जुटी हुई है। जी
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लगातार आकाश इस खबर पर नजर बनाए रखिएगा, क्योंकि लगातार एक एक अपडेट सामने आ रहे हैं तो बहुत ज्यादा जानना भी जरूरी है। बहुत शुक्रिया। फिलहाल सीएम साय अपने मंत्रिमंडल के साथ आज अयोध्या पहुंचे हैं, जहां उन्होंने रामलला के दर्शन किए, हनुमानगढ़ी में पूजा अर्चना की और इसी के बाद साय कैबिनेट सरयू तट पहुंची, जहां सरयू नदी की पूजा की गई। सीएम साय ने रामलला के दर्शन कर भगवान राम को बेर की पोटली अर्पित की, साथ ही छत्तीसगढ़ की खुशहाली के लिए कामना की। इस मौके पर सीएम साय ने कहा कि हम लोग भांचा राम के दर्शन के लिए बहुत उत्सुक थे। भगवान श्री राम के आशीर्वाद से वो शुभ घड़ी आ गई जब हम लोगों को अयोध्या धाम में रामलला के दर्शन का सौभाग्य मिला। ये तीन तस्वीरें आप देखिए, रामलला के दर्शन करने के लिए साय कैबिनेट पहुंची।
आज हम लोग छत्तीसगढ़ से आए हैं, पूरा मंत्रिमंडल आया है। भगवान राम के ननिहाल प्रदेश से आए हैं और सबसे पहले भगवान राम का दर्शन किए हैं, उनका आशीर्वाद लिए हैं। उसके बाद हनुमानगढ़ी में हनुमान जी का पूजन अर्चन करके उनका आशीर्वाद लिए हैं और अभी यहाँ सरयू माता का विधिवत पूजन अर्चन किए हैं, उनका आरती किए हैं और सबसे आशीर्वाद मांगे हैं छत्तीसगढ़ की खुशहाली के लिए।
तो वहीं अयोध्या में रामलला के दर्शन के बाद साय कैबिनेट वापस रायपुर आ गई। अयोध्या से रायपुर पहुंचने पर स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ने बात की हमारे सहयोगी से।
करके पूरा कैबिनेट लौटा है और हमारे साथ स्वास्थ्य मंत्री हैं श्याम बिहारी जायसवाल जी। श्याम बिहारी जी, सुबह से आप एकदम भक्ति में नजर आ रहे हैं और भगवा जो वस्त्र धारण करके आप गए हैं और दर्शन करके लौटे हैं, चेहरे पे एकदम तेज नजर आ रहा है।
निश्चित रूप से भगवान श्री राम के दर्शन करने के बाद मन में एक अलौकिक शक्ति, अलौकिक शांति, एक आत्मविश्वास और प्रदेश के खुशहाली के लिए एक बड़ा विश्वास के साथ हम लोग लौटे हैं। और बहुत ही आज का दिन हम लोग के लिए सौभाग्यशाली रहा। माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ पूरे कैबिनेट ने दर्शन किया, छत्तीसगढ़ की खुशहाली के लिए हम लोगों ने कामना किया और यहाँ से उनके लिए उपहार स्वरूप माता सबरी के धाम के बैर ले गए, यहाँ का कोसा के वस्त्र ले गए, माता सबरी की धरती का पानी ले गए, यहाँ का सुगंधित अना चावल ले गए उनके भोग के लिए, कई प्रकार के मिष्ठान लड्डू ले गए। तो इस प्रकार से आज ऐसा लगा कि हम लोग साक्षात अपने भांजे के घर में जा रहे हैं और जब प्रभु श्री राम उस भव्य मंदिर में विराजमान हैं तो वो देखकर, जिसको देखने के लिए ऐसा लगता है कि हम लोग सौभाग्यशाली हैं कि इस कालखंड में हम लोगों ने जन्म लिया, हम लोगों ने अपने आंखों से देखा, सरयू नदी के दर्शन किए, वहाँ की मिट्टी को हम लोगों ने प्रणाम किया। ये एक अलौकिक क्षण था।
बिल्कुल, ये थे स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल जी, जिन्होंने कहा कि रामलला के दर्शन कर लौटे हैं और छत्तीसगढ़ के खुशहाली के लिए कामना की गई है। कैमरामैन नवीन के साथ आकाश शुक्ला, News18 Raipur, Chhattisgarh.
Chaitanya techno public school की मान्यता को लेकर शिकायत के बीच कांग्रेस प्रवक्ता विकास तिवारी ने स्कूल के ब्रांड एम्बेसडर भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा और फिल्म स्टार अल्लू अर्जुन को कानूनी नोटिस भेजा है। विकास तिवारी के मुताबिक चैतन्य टेक्नो पब्लिक स्कूल का मुख्यालय हैदराबाद है। वहीं रायपुर समेत पूरे छत्तीसगढ़ में चैतन्य टेक्नो स्कूल के कई ब्रांच खुल गए हैं, जो अपने आप को सीबीएसई माध्यम के स्कूल होना प्रचारित करते हैं, जबकि सीबीएसई की मान्यता नहीं है। तिवारी ने कहा कि श्री चैतन्य टेक्नो स्कूल के राजधानी रायपुर के 2 स्कूलों को कुछ दिन पहले सीजी बोर्ड के अंग्रेजी माध्यम की मान्यता मिली है। ऐसे में विकास तिवारी ने रोहित शर्मा और फिल्म स्टार अल्लू अर्जुन को नोटिस भेजकर 2 करोड़ की क्षतिपूर्ति राशि की मांग की है।
हमने ठगा सा तब महसूस किया जब हमको ये पता चला कि पिछले सत्र में इस स्कूल को ना सीबीएसई की मान्यता थी ना सीजी बोर्ड की मान्यता थी। कुछ दिन पहले जिला शिक्षा अधिकारी रायपुर के द्वारा इनको नर्सरी से 8वीं की सीजी बोर्ड की मान्यता दी गई, जबकि यहाँ पिछले साल कक्षा 8वीं के बच्चे 9वीं गए हैं और 9वीं के बच्चे 10वीं चले गए हैं। इतने बड़े बड़े स्टार के, चाहे रोहित शर्मा हो चाहे अल्लू अर्जुन हो, ऐसे लोगों के परिवार के साथ जुड़ के हम अपने आप को ठगा सा महसूस किए हैं। मैंने अपने वकील के द्वारा इन दोनों महान हस्तियों को लीगल नोटिस भेजा है और मेरी उम्मीद है कि जल्द ये मेरे लीगल नोटिस का जवाब देंगे, नहीं तो फिर इनको कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा।
तो कांग्रेस नेता विकास तिवारी को आप सुन रहे थे, उन्होंने नोटिस भी भेजा है और जवाब भी तलब किया है कि जब मान्यता नहीं थी तो किस आधार पर यह स्कूल यहां से चल रहे हैं। बालोद का जिक्र करेंगे, महिला पार्षद की पिटाई हुई है। पिटाई का वीडियो भी सामने आया। गुरुनगर पंचायत की महिला पार्षद की सड़क पर पिटाई की गई। कुछ महिलाओं ने पार्षद कुंती सिन्हा को घर से निकालकर हमला किया। पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई। आसपास मौजूद लोगों ने बीच बचाव किया। दुकानों पर बुलडोजर चलने से महिलाएं नाराज थीं। 4 लोगों के खिलाफ मामला अब दर्ज हो चुका है।
मनेन्द्रगढ़ में News18 की खबर का बड़ा असर हुआ है। नेशनल हाईवे पर पानी जमा होने का यह मामला है। News18 की खबर के बाद यहां पर प्रशासन जागा। नेशनल हाईवे विभाग की टीम मौके पर पहुंची। हाईवे से पानी निकालने का काम अब जारी है। तो प्रमुखता से ये खबर दिखाई गई थी और खबर दिखाए जाने के बाद प्रशासन हरकत में आया। जानकारी लेंगे, सुजीत शाह हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुजीत, News18 की खबर का असर?
जी देखिए, पूरा मामला जो है मनेन्द्रगढ़ अंबिकापुर मुख्य मार्ग जो है NH 43 का है, जहां पे हल्की सी बारिश, महज कुछ देर की बारिश से जो नेशनल हाईवे सड़क है वह तालाब नुमा बन जाता था, जिससे राहगीर जो है खासकर जो पैदल जाते हैं और दो पहिया वाहन है वो दुर्घटना शिकार हो जाते थे। घुटने तक जो है पानी भर जाता था नेशनल हाईवे में, जिसको लेकर News18 ने खबर दिखाया। खबर के बाद प्रशासन, स्थानीय प्रशासन जागा है। आज जो है दल बल के साथ नेशनल विभाग की टीम वहां पहुंची है। ड्रिल के साथ जो है पानी निकासी का जो साधन बनाया जा रहा है, वहीं जो है News18 खबर के बाद एक जो बड़ा एक असर देखा News18 का। साथ ही प्रशासन जो है कहीं ना कहीं इसमें एक लापरवाही बरती थी, उसको सुधार किया जा रहा है। जी।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया सुजीत। रायपुर में पिटबुल कुत्ता